नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका jyotish disha satya ki raah में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend santosh santoshi. आज का दिन और दोपहर तक आप हमसे मुलाकात कर सकते हैं JAIPUR में। कल और परसों ये दो दिन हम रहेंगे INDORE में, अर्थात पाँच और छः। फिर सात आठ मुलाकात करेंगे PUNE में, नौ से लगातार MUMBAI में। शेड्यूल्स आपने अभी देखा भी। आइए शुरुआत jyotish disha की करते हैं।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha satya ki raah।
सर्वप्रथम आज का पंचांग। फाल्गुन माह शुक्ल पक्ष द्वितीया तिथि, चंद्रमा मीन राशि में, नक्षत्र आज का उत्तरा भाद्रपद रहेगा और योग रहेगा शुक्ल। तदनुसार दिनांक 4 मार्च दिन शुक्रवार। शुक्रवार को राहु काल का समय आप सबके लिए सुबह साढ़े दस से बारह है, गुलिक काल सुबह साढ़े सात से नौ। राहु काल में नए और शुभ काम के लिए शास्त्र वर्जित करते हैं, गुलिक काल में अनुमोदित करते हैं। मेष से लेकर मीन तक दिन कैसा बीतेगा, दिन को शुभ करने के लिए प्रयास क्या किया जाए, किस प्रकार के छोटे प्रयोग दिन को शुभ कर सकते हैं, आप सबके जीवन में यथार्थ भर सकते हैं। अब आइए शुरुआत करते हैं। मेष राशि, पढ़ाई के लिए अनुकूल अवसर मिलेगा। शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत, रुकावट, परेशानी नहीं आएगी। व्यापार थोड़ा सा मुश्किल पैदा करेगा, रिस्क लेना भारी पड़ेगा। प्राइवेट सेक्टर बहुत अनुकूल है, अवसर बड़े मिलेंगे, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी। सरकारी क्षेत्र बहुत अनुकूल है। गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत दूर दूर तक नहीं है। दाम्पत्य जीवन कष्ट देगा। पति पत्नी के बीच स्नेह की कमी रहेगी, एक दूसरे को थोड़ी सी परेशानी के साथ झेल सकते हैं। लव लाइफ बहुत अनुकूल है, हर प्रकार की शुभता है। लव लाइफ में किसी प्रकार की समस्या नहीं आएगी। स्वास्थ्य के मामले में किडनी, आंख और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए? किसी जरूरतमंद को कुछ खाने की वस्तु दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज पश्चिम दिशा की यात्रा नहीं करना है। बादामी रंग शुभ है, छप्पन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृषभ राशि, मानसिक प्रसन्नता रहेगी, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, रुकावटों से बाहर निकलेंगे। व्यापार तकलीफ देगा, रिस्क लेना भारी पड़ेगा, सोच समझकर फैसला लीजिएगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अच्छा है, हर प्रकार की शुभता मिलेगी, मजबूती आएगी। सरकारी क्षेत्र में अनुकूल स्थितियां हैं, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए सकारात्मकता दे रहा है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ बहुत अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ में कुछ उलझन थी, शाम होते होते ठीक हो जाएगी। प्रयोग क्या करना चाहिए? स्वास्थ्य पहले। स्वास्थ्य के मामले में हड्डी की समस्या, घुटने की तकलीफ और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि वृषभ है? उल्टी हथेली पर थोड़ा सा आटा और चीनी लेकर किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। क्या नहीं करना है? अपने राज बताने नहीं है। शुभ रंग स्लेटी, भाग्य प्रतिशत पचास। मिथुन राशि, पढ़ाई में अनेक अवसर मिलेंगे, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी, पढ़ाई पूर्ण कर लेंगे। व्यापार आपके लिए अच्छा है, बिजनेस में लाभ के अवसर बनेंगे। हो सकता है कि आज साझेदारी टिक जाए। प्राइवेट सेक्टर बहुत अनुकूल है, मुश्किलों का हल निकलेगा, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी। सरकारी क्षेत्र उलझन देगा, गवर्नमेंट सेक्टर में उठापटक बढ़ सकता है। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट करेंगे, लेकिन लव लाइफ में कुछ मुश्किलें आएंगी। आज एक दूसरे के प्रति आरोप प्रत्यारोप लगाने का मन कहेगा, कोई बाहरी तत्व भी हस्तक्षेप करेगा। स्वास्थ्य के मामले में सब कुछ बहुत सकारात्मक है, मानसिक मजबूती मिलेगी, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी। लव लाइफ की स्थिति, स्वास्थ्य की स्थिति। अब हम उपाय आपको बताएं कि क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मिथुन है। भोलेनाथ का ध्यान करिएगा, ओम नमः शिवाय, इस खास मंत्र का जाप जरूर करिए आप, कम से कम तीन से पांच बार। क्या नहीं करना है? आज किसी बुजुर्ग को जवाब नहीं देना है। शुभ रंग गुलाबी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन, फिफ्टी सेवन। कर्क राशि, समय अच्छा है, मानसिक शांति मिलेगी, पढ़ाई में मजबूती आएगी। व्यापार कष्ट दे रहा है, चिंताएं बढ़ सकती हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल है, शुभता जरूर मिलेगी। सरकारी क्षेत्र में प्रमोशन है। गवर्नमेंट सेक्टर बहुत बैलेंस रहेगा, सुरक्षित रहेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट मिलेगा, एक दूसरे के प्रति जिम्मेदारियों का एहसास होगा। लव लाइफ की स्थिति में सुधार नहीं हो रहा है, हर प्रकार से आज उठापटक आपको महसूस होगा। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम हो सकती है, आंखों की समस्या हो सकती है, किडनी की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए कर्क वालों को? आज प्रयोग के तौर पर थोड़ा सा सरसों का तेल दो चार बूंद किसी पौधे के नीचे डालिए। क्या नहीं करना है?
अपने राज बताने नहीं है। शुभ रंग आपके लिए ग्रे, भाग्य प्रतिशत 58। 4 मार्च शुक्रवार, सिंह राशि। पढ़ाई में बहुत सकारात्मक स्थिति है, शिक्षा बहुत अच्छी है। व्यापार थोड़ा तकलीफ देगा, बिजनेस में रिस्क लेना भारी पड़ेगा। प्राइवेट सेक्टर में कुछ परिस्थितियां पक्ष में आ चुकी हैं। सरकारी क्षेत्र अच्छा रहेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में सकारात्मकता है। दाम्पत्य जीवन टफ सिचुएशन में है, पति पत्नी के बीच स्थिति ठीक नहीं है। लव लाइफ बहुत अनुकूल है, मुश्किलों का हल निकलेगा। स्वास्थ्य के मामले में पेट और लीवर की प्रॉब्लम आज हो सकती है। सिंह राशि के लिए प्रयोग क्या करना है? किसी जरूरतमंद को हरी सब्जी देना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज खुद को बहुत ओपन नहीं करना है। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत 55। कन्या राशि, पढ़ाई के अवसर अनेक मिलेंगे, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं है, कोई दुराव नहीं आएगा। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में रुके काम बन जाएंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूलता दे रहा है, चिंताओं से मुक्ति देगा। प्राइवेट सेक्टर में आप कुछ बड़ा करने के लिए पहुंच रहे हैं। सरकारी क्षेत्र आप पर भारी पड़ रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर में लेन देन को लेकर के कुछ दिक्कतें बढ़ रही हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पति पत्नी के बीच स्नेह बढ़ेगा, सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ की स्थिति में सुधार नहीं हो रहा है। लव लाइफ में बहुत प्रकार की समस्याएं आ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में पेट की दिक्कत, लीवर की प्रॉब्लम और हड्डियों की समस्या होगी। क्या उपाय करना चाहिए? प्रयोग के तौर पर आज भगवान शनि का ध्यान करके ओम शम शनिश्चराय नमः 8 बार इस मंत्र का जाप करिएगा। क्या नहीं करना है? आज कन्या राशि वाले काला रंग ना पहने। पीले रंग की शुभता में 63% का भाग्य है। तुला राशि, बहुत अच्छा समय है, पढ़ाई अच्छी चलेगी और सकारात्मक है, कोई दोष नहीं है। व्यापारिक दृष्टिकोण से रिस्क लेना फायदेमंद होगा, रुके धन की प्राप्ति रहेगी। मित्र साथ देंगे तो बड़ा बड़ा काम बन जाएगा। प्राइवेट सेक्टर वाले आज वाहन का सुख प्राप्त करेंगे। नई नौकरी के लिए भी प्रयास कर सकते हैं, लेकिन भैया अगर गवर्नमेंट सेक्टर में है तो आज रिस्क मत लीजिएगा। बॉस के साथ विवाद हो सकता है, अचानक दोनों के बीच कुछ मीठी नोकझोंक भी हो सकती है, दब जाइएगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के विचार मैच करेंगे। बच्चों को लेकर के कोई बड़ा फैसला हो सकता है। लव लाइफ में परिश्रम ज़्यादा करना पड़ेगा, समझदारी से काम करिएगा, एक दूसरे को समझकर कदम बढ़ाइएगा। स्वास्थ्य के मामले में तुला राशि वालों को बैक की प्रॉब्लम, घुटने की तकलीफ और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? आज किसी जरूरतमंद को कच्चा दूध प्रणाम करके दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? उधार नहीं देना है। बादामी रंग शुभ है, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य है। वृश्चिक राशि, अनुकूलता है आज, हर कदम पर अनुकूलता है। पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, कोई रुकावट नहीं है। व्यापार भी अच्छा चल रहा है, रुके काम बन जाएंगे बिजनेस के क्षेत्र में। प्राइवेट सेक्टर में वाहन का सुख मिलेगा। आज नया वाहन खरीद सकते हैं, पुराने को बदलने के भी चांस बनेंगे। सरकारी क्षेत्र प्रमोशन देगा, कार्य क्षेत्र में मन लगेगा। जमीन जायदाद से संबंधित विवाद आज हल हो जाएंगे। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ बहुत अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट मिलेगा। लेकिन लव लाइफ में उलझन है, यहाँ स्थितियां आपके पक्ष में नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन घुटना, हार्ट की प्रॉब्लम, शुगर की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? उल्टी हथेली पर आटा और चीनी रखकर किसी पौधे के नीचे रख दे। क्या नहीं करना है? बहुत ज़्यादा बोलना नहीं है किसी से। शुभ रंग लाल, भाग्य प्रतिशत छाछठ। धनुराशि, पढ़ाई की स्थिति बहुत अच्छी है, शिक्षा में लाभ होगा, रुके काम बन जाएंगे, व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में कुछ बड़ा फैसला ले सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर आप पर भारी पड़ रहा है, कुछ चिंताएं बढ़ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र में अनुकूलता है और जो आपके लिए सकारात्मक है। दाम्पत्य जीवन सकारात्मक है, रुके काम बनेंगे, आई बाधाएं दूर होंगी। लव लाइफ में आज उलझन है, कुछ परिस्थितियां उल्टी हो रही हैं। मित्रों का हस्तक्षेप बर्दाश्त मत करिएगा। आज धोखा मिलने की संभावना है। स्वास्थ्य के मामले में किडनी और आंख की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? प्रयोग के तौर पर मां गायत्री को प्रणाम करें। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। क्या नहीं करना है? दूसरों से उम्मीद नहीं करनी। काला रंग शुभ है, उनचास प्रतिशत का भाग्य है। मकर राशि, कुछ उलझन रहेगी आज, मन पढ़ाई में बिल्कुल नहीं लगेगा। किसी दोस्त के साथ विवाद भी हो सकता है। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय अनुकूल रहेगा, रुके काम बन जाएंगे, परेशानियों से बाहर आएंगे, मजबूती प्राप्त करेंगे। आज प्राइवेट सेक्टर वालों को मुश्किल का सामना करना पड़ेगा, कोई दोस्त धोखा देगा। कार्यक्षेत्र में उलझने रहेंगी, आज कुछ वर्क प्रेशर फील करेंगे। सरकारी क्षेत्र अनुकूल है, गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। दाम्पत्य जीवन उलझन दे रहा है, सोच समझकर फैसला लीजिएगा। आज पत्नी के विचार मैच नहीं करेंगे। लव लाइफ की स्थिति में बहुत सुधार होगा, बहुत सकारात्मक फल मिलेगा। स्वास्थ्य के मामले में पेट और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है।
उपाय क्या करना है? छोटा सा दूर्वा का टुकड़ा उल्टा वारिए तीन बार सर से और कहीं डाल दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज दूसरों से उम्मीद नहीं करनी है। हरा रंग शुभ है, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य है। कुंभ राशि, दिनांक 4 मार्च, दिन शुक्रवार। पढ़ाई में बिल्कुल टॉप करेंगे आप, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार अच्छा है, रुके काम बन जाएंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल है, परिस्थितियां पक्ष में है। सरकारी क्षेत्र बंधन दे रहा, गवर्नमेंट सेक्टर में उलझन बढ़ सकती है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के विचार मैच करेंगे, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ में स्थिति सुधर नहीं रही है, चिंताएं बढ़ सकती है। स्वास्थ्य के मामले में बैक, आंख और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? आज कुंभ राशि वालों को किसी पौधे के नीचे की मिट्टी से तिलक लगाना है। क्या नहीं करना है? आज उधार नहीं देना है। शुभ रंग नीला, भाग्य प्रतिशत 57। 4 मार्च शुक्रवार, मीन राशि। पढ़ने में कम मन लगेगा। कल की कोई चिंता आज परेशान करेगी। पढ़ाई से विमुखता है। व्यापार तो अच्छा चलेगा, यहां हमें कोई समस्या नहीं दिखाई देती। बिजनेस में बड़े फैसले लेंगे आप। प्राइवेट सेक्टर उलझन देगा, तनाव बढ़ सकता है। सरकारी क्षेत्र बहुत अनुकूल है, परिस्थितियां पक्ष में है। गवर्नमेंट सेक्टर वालों को आज कुछ बड़ा मिलेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ बहुत अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट मिलेगा, लेकिन लव लाइफ की स्थिति में सुधार नहीं हो रहा है, बड़ी मुश्किलें आएंगी। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या के साथ डाइजेशन प्रॉब्लम भी है। जुकाम खांसी से भी आज संभलने की आवश्यकता है। उपाय के तौर पर कच्चे दूध से कंठ पर तिलक लगा लीजिएगा। क्या नहीं करना है? उधार लेना नहीं है। शुभ रंग आपके लिए बैगनी, भाग्य प्रतिशत 50। बस लग रहा था कुछ और है। बारी आ गई अब आज के AstroQuiz की। जानते हैं वो कौन सा प्रश्न है जिसका सही उत्तर देना आपके लिए बहुत अनिवार्य है, जिसका सही उत्तर देकर के पूरी कुंडली के विषय में आप विस्तार से पूछ सकते हैं। कुछ शिकायतें ऐसी भी है कि हम पूछ नहीं पाए, आपके पास पूरा अवसर हम देते हैं। कोई और प्रश्न है, आप भूल जाएं तो आपकी गलती है, संतोष संतोषी की गलती नहीं है। मैं पूरा मौका देता हूं। पहले मैं एक प्रश्न का उत्तर देता था, अब मैं पूरा अवसर देता हूं कि आप जितनी देर तक चाहें हमसे बात करें। जायज प्रश्न, रिपीट रिपीट वही चीज नहीं। तो 5-7 मिनट बहुत होता है प्रश्नों के लिए। आइए आज का AstroQuiz. निम्नलिखित में से किस सामग्री में शुक्र का अंश होता है? आपके विकल्प हैं ए शहद, बी काले तिल, सी नींबू, डी हल्दी। सही उत्तर दिए गए नंबर पर आप प्रेषित कर दीजिए। अगर आप भाग्यशाली होते हैं और आपका बिल्कुल तर्क समझ में आता है, तो हो सकता है कि कल के कार्यक्रम में आप खुद को देखें और सुनें। आइए चलते हैं आगे और बढ़ते हैं अब आज के विशेष भाग्याक्षर की तरफ। मेष अक्षर वृषभ ला, मिथुन वाक्षर कर्क बा, सिंह छोटा उ अक्षर कन्या आ, तुला बाक्षर वृश्चिक जा, धनु द अक्षर मकर ह, कुंभ वाक्षर मीन न। सादे चौकोर कागज पर लिख लें लाल रंग के इंक वाली कलम से और अपने पास सुरक्षित रखें आने वाले लंबे समय तक, जब तक अगला अक्षर न मिल जाए। ये काम करता रहेगा। आगे बढ़ते हैं और आज जानते हैं आज की सक्सेस की सफलता की कुंजी। किसी पौधे के नीचे छोटा सा लाल धागा बांध दीजिए, शाम को खोलकर नीचे ही गिरा दीजिएगा। अब बारी आज के आयुष्मान भव की, लेकिन उससे पहले जानते हैं कल पूछे गए प्रश्न का सही उत्तर क्या है और कौन है भाग्यशाली। आइए देखते हैं। कल हमने आपसे प्रश्न किया था 3 मार्च के कार्यक्रम में, समुद्र मंथन हेतु किस सर्प का प्रयोग रस्सी के स्वरूप में किया गया था। विकल्प थे ए वासुकी, बी तक्षक, सी कल्कि और डी शेषनाग। सही उत्तर है ए वासुकी। मैक्सिमम लोगों ने सही उत्तर दिया है। जी हाँ, समुद्र मंथन के समय देवासुर संग्राम में जब निर्णय होता है कि समुद्र मंथन किया जाए और तो देवता और असुर वासुकी नामक नाग से मंदराचल नामक पर्वत को समुद्र में डाल करके मथते हैं, जिसमें से 14 रत्न निकलते हैं। बाकी कथा पौराणिक पौराणिक है, आप इसको प्राप्त कर सकते हैं। और अब बारी उससे बात करने की जिसने सही उत्तर दिया। हेलो।
हाँ हेलो।
सुमन जी।
हाँ हाँ।
सुमन जी, श्री राधे संतोष संतोषी बात कर रहा हूँ jyotish disha से।
अरे सर सर प्रणाम प्रणाम, अभी रेडियो भी सेलेक्ट हो गया।
<laughs> कैसी हैं आप सुमन जी?
ठीक है सर।
आज आप भाग्यशाली हो गई।
चलिए रोज सोचते रहिए कभी हम भी भाग्यशाली होंगे।
और हो गई आज आप तो।
चलिए ठीक है, ये तो मेरी भाग्य है।
बिल्कुल सुमन जी, बिल्कुल सही आपने उत्तर दिया है कि समुद्र मंथन के लिए वासुकी नाम सर्प का प्रयोग किया गया था, जो रस्सी के रूप में इस्तेमाल।
सर आप ही से सीखा है, आपको वीडियो हम हमेशा देखते हैं।
चलिए, बहुत खुशी है सुमन जी, बहुत बहुत खुशी है कि आप बिल्कुल भाग्यशाली हो गई हैं। परमपिता परमेश्वर की विशेष कृपा है आप पर। और काफ़ी लंबे समय से आप रिप्लाई कर रही हैं, मैं देख रहा हूँ।
चलिए सर। यहाँ सर कभी कभी नहीं करते।
एक दो दिन ना जब नहीं सेलेक्ट होता था कहीं याद नहीं करेंगे, जाने दीजिए।
<laughs> जी जी, आप दिसंबर चौदह दिसंबर को आपका पहला रिप्लाई आया है आपके व्हाट्सएप पर, मैं देख रहा हूँ।
हाँ, चौदह दिसंबर से कर रहे थे।
जी जी जी, मैं देख रहा हूँ, सारा चेक कर रहा हूँ मैं, एक साथ सब कुछ हो जाता है यहाँ पे। तो क्या करती हैं आप सुमन जी, कहाँ से बात कर रही है?
जी सर। सर सर हम तो इस समय मतलब सोनभद्र में हैं।
जी।
हाँ, सोनभद्र में एक सिटी है राजगंज।
अच्छा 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 अच्छा, क्या करती हैं आप, हाउस वाइफ हैं या जॉब वगैरह करती हैं?
नहीं नहीं सर, हम जॉब नहीं करते, हम तो हाउस हैं।
चलिए, बहुत खुशी है। तो सुमन जी कब से देख रही हैं jyotish disha?
अरे हम आपका सर दो तीन साल से देख रहे हैं।
अच्छा अच्छा, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी बात।
हाँ, हम सब देखते हैं पूरा एकदम ग्रह वग्रह हर एक चीज, मतलब कि हम सब कुछ देखते हैं और उपाय भी करते हैं।
अच्छा, बहुत अच्छी बात है, बहुत खुशी है सुमन जी, बहुत अच्छा लग रहा है आपसे बात करके। आज किसके विषय में जानना चाहेंगी आप सुमन जी?
सर हम एक लड़का है, उसी के बारे में जानना चाहते हैं।
जी पूछें आप, क्या नाम है उनका?
आदर्श।
आदर्श।
हम्म, हम्म, आदर्श पांडे है।
जी, डेट ऑफ बर्थ बताइए।
अंठान सन अंठानवे।
जी।
नौ अगस्त।
जी।
सन अंठानवे नौ अगस्त, यही मतलब रात को, मतलब शाम को दस बज के नौ मिनट पे।
दस बज के नौ मिनट। कहाँ का जन्म है? सोनभद्र का?
नहीं नहीं, मिर्जापुर का सर।
अच्छा, मिर्जापुर का जन्म है।
हाँ।
जी, क्या पूछना चाहती हैं? कौन है आपका बेटा है ये?
नहीं सर।
जी, कौन है ये?
हेलो, भाई भाई।
जी। अच्छा, भाई आपके हैं ये।
हाँ
98, 9 अगस्त 98, रात को दस बज के नौ मिनट, मिर्जापुर, उत्तर प्रदेश।
हाँ सर।
इनका मेष लग्न है और कुंभ राशि है और गुरु की दशा चल रही है। लग्न में ही नीच का शनि बैठा है और बुध राहु इनके पंचम में है। बहुत दूषित और पीड़ित कुंडली, इनकी पढ़ाई तो अधूरी रह जाएगी। क्या पूछना है इनके विषय में?
सर आपने मतलब सन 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 अंठानवे नौ अगस्त ही डाला है ना?
मेन मेन प्रश्न। जी
सन अंठानवे नौ अगस्त।
जी, रविवार का दिन है, संडे का।
हाँ हाँ, संडे का दिन है, रात को नौ मतलब दस बज के नौ मिनट पे।
आप प्रश्न करिए, बाकी कुंडली हमारे समक्ष है, समय कम होता है, आप जल्दी करें।
अच्छा, तो इनका मतलब इनका लग्न और राशि क्या है?
इनका मेष लग्न है सुमन जी और कुंभ राशि है।
अच्छा, कुंभ राशि।
जी, बृहस्पति की दशा चल रही है अभी।
अच्छा, तो अपनी लाइफ।
में क्या करेगा सर?
अब फिलहाल तो अभी कुछ करने की उम्मीद हमें लगी नहीं रही है। कुंडली इनकी महापीड़ित अवस्था में है। पितृ ऋण, प्रेत बाधा और बहुत सारे दोष इनकी कुंडली में विद्यमान है और इनके जन्मांक में आत्महत्या के भी योग बन रहे हैं।
हाँ सर। हाँ हाँ। नहीं सर।
मतलब जो कुंडली में योग है मैं वो बता रहा हूँ आपको। तो हाँ, तो उसके लिए ना मतलब दूषित जन्मांक है, माने पूरा लग्न में पीड़ित है इनका बुरी तरह से।
हाँ सर।
तो
मतलब इनके मतलब जॉब वॉब के लिए कोई?
अब वो सब अभी बाद में बात करेंगे, अभी पहले आयु बचेगी, माँ भगवती की कृपा करे, बाबा विश्वनाथ इनको आयु ज़्यादा से ज़्यादा करे, दीर्घायु दे। फिलहाल जो मेरा कैलकुलेशन है, जो गणित है, उसके हिसाब से दूषित और जब पीड़ित जन्मांक है, आयु संकट प्रबल है और आत्मक्षति, आत्महत्या के संकेत मिलते हैं या वाहन दुर्घटना से भी संभावना बनती है। तृतीय भाव का मंगल बहुत दूषित है, अष्टम से अष्टम में बैठा हुआ है। तो इनके लिए ना एक बार अमृत संजीवनी अनुष्ठान एक होता है, उसको कराने की आवश्यकता पड़ेगी। और अपने मम्मी पापा से कहिएगा एक बार व्यक्तिगत तौर पर इनका कुंडली हमसे दिखवा लें।
जी सर।
स्थिति चूंकि खराब ज़्यादा ना होने पाए तो एक बार जल्दी से जल्दी इसके बारे में विचार करके और कर लें, है ना।
हाँ हाँ।
और इनसे बोलिएगा कि गुरुवार का व्रत करेंगे, थर्सडे का, बृहस्पतिवार का,
अच्छा सर।
आदर्श थर्सडे का व्रत कर लें। और शिवालय में जाके शिवलिंग पर हर रोज कच्चा दूध चढ़ाकर 108 बार महामृत्युंजय मंत्र जरूर जपें, जरूर, माने हर कीमत पे करें।
जी सर।
कहीं पर भी शिवालय जहां पर हो, आप घबराइए मत, नर्वस ना होइए, जो फैक्ट है वो फैक्ट है।
हाँ हाँ।
तो उसको इसीलिए हम ऑन रिकॉर्ड बता रहे हैं, जिससे आप लोग सतर्क होकर के बचाने के लिए प्रयास करना आरंभ कर दें। होते हैं कुंडली में आत्मक्षति के योग होते हैं, इसमें भगवान ने दुर्योग दे दिया है। इसका जनेऊ हुआ कि नहीं हुआ अभी?
हो गया है सर।
जनेऊ पहनता है कि नहीं?
हाँ पहनता है।
जनेऊ बिल्कुल पहनाइए, ब्रह्मदंड होता है, उससे भी बहुत अधिक रक्षा होती है। ठीक है, बाकी हम बैठे हैं आपके साथ, घबराइएगा मत, हम साथ में हैं।
जी सर। जी सर।
हाँ हाँ ठीक है, श्री राधे।
वैसे तो भगवान को तो ये बहुत मानता है सर।
भगवान को मानने से अमर नहीं होता कोई ना, भगवान को मानने वाले भी मरते ही हैं।
हाँ।
ये सब बात करने की आवश्यकता नहीं है, बस ईश्वर से प्रार्थना है प्रकृति की शक्ति से कि नाथ हमारे दोष काटो और हमें दीर्घायु प्रदान करो। ठीक है, चलिए, हमारी शुभकामनाएं। श्री राधे।
ठीक है।
तो आप भी प्रयास अभी से करना शुरू कर दीजिए, सही उत्तर दीजिए और हमसे बात करने का मौका पाइए, ठीक उसी तरह जैसे इन्होंने बात किया। बारी आ गई आज के आयुष्मान भव की, जिसका आज जन्मदिन है 4 मार्च को। उसके लिए प्रयोग है किसी बच्चे की शिक्षा में मदद करके 2 पीपल के पौधे पब्लिक प्लेस पे लगा दीजिए। और जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, सार्वजनिक जगह पर बरगद का पौधा लगाकर किसी ज़रूरतमंद को पति पत्नी मिलकर भोजन करा दे। शुभकामनाएं हमारी, अपना बहुत ख्याल रखिए, हमें अनुमति दीजिएगा, मुलाकात करेंगे कल INDORE में। नमस्कार, जय श्री कृष्णा, श्री राधे।